हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, पार्ट वन जो कि सत्र है इक्कीस से चौबीस है और B A B S C B com जो एग्ज़ाम डेट एक कैंसिल हुआ है उनको मैं बताने वाला हूं कि कौन सा एग्ज़ाम डेट कैंसिल हुआ है और उसके बदले जो एग्ज़ाम का डेट है उनको बताने वाला हूं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें जिससे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन प्राप्त हो। सबसे पहले तो यहाँ पे डेट जो है या आया हुआ नोटिस जो है वह 20 मार्च 2023 को आया हुआ था और मैं सरल भाषा में आपको समझाऊंगा तो, तो वीडियो को थोड़ा सा ध्यान से देखना और समझना है। यहाँ पे देख ले कि डिपार्टमेंट ऑफ एग्जामिनेशन से जो नोटिस आई थी यहाँ पे इसमें बोला गया है कि सभी संबंधित छात्र छात्राओं को सूचित किया जाता है कि दिनांक 31 मार्च 2023 को आयोजित बैचलर पार्ट वन जो कि सत्र है इक्कीस से चौबीस दो हज़ार बाईस की परीक्षा बिहार विधान परिषद के चुनाव के कारण पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार होगी, जो कि 4 अप्रैल 2023 को होगी, जो कि परीक्षा नियंत्रक द्वारा यहाँ पे नोटिस आया हुआ है। अब इनको थोड़ा सा समझ ले जो अभी मैं बताने वाला हूँ कि यह नोटिस जो था सिर्फ 21-24 के छात्रों का था, मैं सर्किल में समझा रहा हूँ आपको। उसके बाद इसमें बताया गया है कि इक्कीस इकतीस मार्च 2023 को, तो 31 मार्च 2023 को जो आपका एग्ज़ाम का डेट था सिर्फ उसी डेट को कैंसिल किया है और उनके बदली जो एग्ज़ाम का डेट आया हुआ है वह 4 अप्रैल 2023 को दे दिया गया है, क्योंकि 31 का एग्ज़ाम 4 अप्रैल 2023 को होगा। और क्यों कैंसिल किया गया है, क्योंकि यहाँ पे विधान लिखा हुआ है बिहार विधान परिषद के चुनाव के कारण, तो चुनाव होने वाला है उनके कारण इनका एग्ज़ाम का डेट जो है वह चेंज कर दिया गया है, जो कि अब जो एग्ज़ाम का डेट होगा, अब जो एग्ज़ाम का डेट होगा वह 4 अप्रैल को होगा। सिर्फ एक एग्ज़ाम का डेट आपका कैंसिल हुआ है, जो मैंने अभी आपको बताया, अच्छे से समझाने का भी प्रयास किया। सिर्फ 31 का एग्ज़ाम 4 को होने वाला है। और अब जो नेक्स्ट वीडियो मेरा आने वाला है पूरा एग्ज़ाम डेट जो है, जितना भी एग्ज़ाम डेट है उनको मैं समझाऊंगा। तो सभी से रिक्वेस्ट है उस वीडियो को आप लोग ध्यान से देखें, देख लीजिएगा, आपके सारे डाउट जो हैं वह क्लियर हो जाएगा। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, व्हाट्सएप स्टेटस में लगाएं और थोड़ा सा सपोर्ट करें। धन्यवाद।